Welcome to student, this is एक। इस वीडियो का टॉपिक रहेगा An Elementary School Classroom In A Slum by Stephen Spender, जो 12th cbse बोर्ड में इंग्लिश सब्जेक्ट के अंदर इंक्लूड की गई है। इसके अलावा ये पोएम आपको यूपी बोर्ड इंग्लिश वर्जन देखने को मिलती है, क्योंकि इंग्लिश वर्जन में cbsE बोर्ड का ही सिलेबस लगाया जाता है। और इस वीडियो को या इस पोएम को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि यदि आप 12th cbse बोर्ड में हैं या यूपी बोर्ड इंग्लिश वर्जन में हैं या आपके कोर्स में cbsE सिलेबस को लगाया गया है इंग्लिश सब्जेक्ट में, तो इस पूरे कोर्स को चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया गया है। मेरी कोशिश रही है कि आपको अच्छा तरीके से समझाने का प्रयास करूँ। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से पूरे कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं, या बाद में आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर भी आपको लिंक मिल जाता है। और इसके लिए सिर्फ आपको चैनल को फ्री ऑफ कॉस्ट सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है यदि आपको अच्छा लगता है तो, और वीडियो को लाइक करना है। चलिए अपनी पोएम को शुरू करते हैं। Far far from gusty waves. Far far मतलब बहुत दूर, फ्रॉम गस्टी वेव्स, गस्टी का मतलब होगा यहाँ पे तूफानी, है ना, या झोंकेदार। वेव्स का मतलब लहरें, उन झोंकेदार लहरों से बहुत दूर। दीज चिल्ड्रंस फेस, इन बच्चों का चेहरा, लाइक रूटलेस वीड्स, जैसे जड़ से उखड़े हुए पौधे। रूटलेस मतलब जड़ से उखड़े हुए, वीड्स खरपतवार या पौधे, जड़ से उखड़े हुए पौधे। दियर हेयर, इनके बाल, टोन राउंड बिखरे पड़े हैं। दियर पैलर, पैलर का मतलब होगा यहाँ पर आपका जो उनके मुरझाया हुआ चेहरा है, उनके मुरझाए हुए चेहरे पर इनके बाल, इन बच्चों के बाल इस प्रकार से बिखरे हुए पड़े हैं जैसे जड़ से उखड़े हुए खरपतवार या पौधे। द टाल गर्ल, वो लंबी सी लड़की, विद वे डाउन हेड, जिसका सर डाउन हो गया है, झुक गया है वजन की वजह से। वजन का मतलब जिम्मेदारी या स्ट्रेस, तनाव की वजह से, टेंशन की वजह से, जिम्मेदारी की वजह से उस लड़की का, जो लंबी सी लड़की है, उसका सर झुक गया है। द पेपर सीमिंग बॉय, वो पेपर जितना पतला, मतलब बहुत ही दुबला पतला सा लड़का, विद रेड्स आईज, जिसकी आंखें चूहे जैसी दिखाई पड़ती है, छोटी छोटी। द स्टंटेड, स्टंटेड का मतलब होता है इमेच्योर, अपरिपक्व, अनलकी, दुर्भाग्यशाली, हियर, हियर का मतलब उत्तराधिकारी, मतलब नेक्स्ट जनरेशन।
जो एक बच्चा है, ऑफ ट्विस्टेड बोन्स, जिसकी हड्डियाँ मुड़ी हुई है, ट्विस्टेड है, मतलब आप समझ सकते हैं कुपोषण का शिकार है, जिससे उसके जो नेचुरल ग्रोथ है शरीर की वो नहीं हो रही है, कुपोषण के शिकार की वजह से उसकी हड्डियाँ मुड़ गई है। रिसाइटिंग, रिसाइट का मतलब बताना, जो बता रहा है ए फादर्स, अपने पिता की ग्नाल्ड डिसीज। ग्नाल्ड डिसीज का मतलब होगा, ग्नाल्ड का मतलब होगा यहाँ पर आपका जो आपकी गांठ होती है, नोट, कुछ गांठदार बीमारी है उसको, मतलब उसके शरीर के अंदर गांठ ही गांठ है जो उसको उसके पिताजी से मिली है, फादर से मिली है, और वो उन गांठों के बारे में दूसरे बच्चों को बता रहा है। His lesson, lesson का मतलब यहाँ पे क्लास या शिक्षा, उसकी शिक्षा या उसकी क्लास, फ्रॉम his desk, उसकी डेस्क से, उसकी सीट से, at back in the dim class, जो एक कक्षा है और उसके अंदर डिम मतलब रोशनी नहीं है, अंधेरा छाया हुआ है, धुंधली सी क्लास है, उसी के अंदर उसकी डेस्क पर वो पढ़ रहा है। वन अननोटेड, एक ऐसा बच्चा अननोटेड, जिसको नोट नहीं किया गया है, जिस पर ध्यान नहीं दिया गया है, स्वीट, लेकिन वो अपने आप में बहुत प्यारा है, यंग और जवान है। His eyes, उसकी आँखें, लिव इन ड्रीम, सपनों में रहती है, ऑफ स्क्वायरल्स गेम, और उन सपनों में बहुत बड़े सपने नहीं हैं, केवल जो गिलहरी होती है उनके खेल, उनके खेलों के सपने उसके दिमाग में आ रहे हैं। जो squirrel in a tree room, जो गिलहरी एक पेड़ के अंदर घर बना करके रहती है, अदर देन दिस, और बस इतनी सी ही बात है। ऑन सोर क्रीम वाल्स, सोर का मतलब होता है यहाँ पे, सोर का मतलब वैसे होता है खट्टा, खट्टा का मतलब होगा अनटेस्टी, अनअट्रैक्टेड, ऐसी चीज़ जो आपको अच्छी ना लगती हो दिखने में, आप, आपको अच्छी ना लगे। क्रीम वॉल्स, वो क्रीम रंग की दीवारें जो भद्दी है। डोनेशंस, वहाँ पर कुछ ऐसा सामान भी है जो डोनेशंस मतलब दान वगैरह में किसी ने फ्री में दे दिया है। शेक्सपियर्स हेड, जिनमें विलियम शेक्सपियर का सर भी, मतलब उसके जो एक पिक्चर मान सकते हैं, फोटो मान सकते हैं, वो है। क्लाउडलेस एट डाउन, कुछ ऐसा दिखाई पड़ रहा है जैसे कि एक सुबह है जिसमें एक भी बादल नहीं है। Civilised dome riding all cities, और वहाँ पर सिविलाइज्ड डोम, सिविलाइज्ड का मतलब होता है सभ्य या पढ़े लिखे, डोम का मतलब होता है बिल्डिंग, पढ़े लिखे लोगों की बिल्डिंग्स भी दिखाई पड़ रही है, राइडिंग ऑल सिटीज़, और जिसमें पूरे शहर का वर्णन किया गया है।
बेल्ड घंटियाँ की घंटियाँ दिखाई गई है, फ्लोवरी फूल दिखाए गए हैं, ट्रॉलीज वैली ट्रॉली जो घाटी है उसको दिखाया गया है, ओपन हैंडेड मैप मतलब वहाँ पर एक नक्शा है और उस नक्शे के अंदर घंटियाँ, फूल, ट्रॉली वैली और उसके अंदर बहुत सभ्य लोगों की बढ़िया बढ़िया बिल्डिंग्स, इमारतें और एक खूबसूरत सी सुबह, ये सब चीज़ें दिखाई गई है एक पेंटिंग के अंदर, एक मैप के अंदर, एक नक्शे के अंदर। और वो बना है ओपन हैंडेड, खुले हाथों से, मतलब किसी ने जो मन चाहा, जैसा नक्शा चाहा वैसा बना दिया, मतलब इस बात की परवाह किए बिना कि नक्शे में किन चीज़ों को इंक्लूड करना चाहिए, कहाँ से कहाँ तक होना चाहिए, मतलब मेरी मर्जी है जहाँ तक मैं जो चाहूँ बना दूँ, ओपन हैंडेड, फ्री हैंडेड, है ना। Awarding the world its world, और ये अवार्ड कर रहा है, ये घोषणा करता है कि जहाँ तक उसने नक्शा बना दिया वहाँ तक उसकी दुनिया है, मतलब एक प्रकार से तानाशाही को इंडिकेट कर रहे हैं। तो एक ऐसा नक्शा जिसमें तानाशाही को इंडिकेट किया गया हो और उसमें सारी सुख सुविधाएं हो अपने स्टाइल की, जैसा उस नक्शे बनाने वाले ने चाहा, ठीक है। एंड येट, और फिर भी, फॉर the children, इन बच्चों के लिए, दीज विंडोज, ये खिड़कियां, नोट दिस मैप, ये कहा गया है कि जो नक्शा बना है इस नक्शे में सब कुछ शानदार है, लेकिन इन अभागे बच्चों के लिए एक खिड़की तक भी इस नक्शे के अंदर खुली हुई नहीं है। मतलब सेंस ये निकल करके आता है कि इन पढ़े लिखे समझदार लोगों ने एक बहुत शानदार दुनिया बनाई है और इस दुनिया में इन अभागे बच्चों के लिए कुछ भी नहीं है, इनको एंट्री तक भी नहीं है, इनको मतलब कुछ भी कह करके टाल दिया जाता है, भगा दिया जाता है और गंदे या गंदगी फैलाने वाले कह करके इनको उस सभ्य समाज वाले लोग बाहर निकाल देते हैं, इनके लिए खिड़की तक भी नहीं खुलती है। Note this map, their world, उनकी दुनिया में, where all their futures painted, जहाँ पर इनका पूरा फ्यूचर पेंटेड बनाया गया है, इनका पूरा फ्यूचर, इन बच्चों का जो पूरा फ्यूचर है, भविष्य है, वो बनाया गया है, रंगा गया है, विद ए फोग, धुंधलाहट में। फोग का मतलब धुआं या धुंधलाहट, मतलब इन बच्चों के फ्यूचर के बारे में यहाँ कुछ भी क्लियर नहीं है। ये जो मैप बनाने वाले, नक्शा बनाने वाले, पॉलिसी बनाने वाले या इस दुनिया को बनाने वाले समझदार लोग जो हैं, इन समझदार लोगों ने अपने लिए सब कुछ अच्छा बनाया है, पर इन अभागे बच्चों के लिए कुछ भी नहीं बनाया है। इनका भविष्य बिल्कुल अंधेरे में है, धुंधलाहट में है।
ए नैरो स्ट्रीट सील्ड, एक तंग सी गली है जो बंद है, विद अ लेड स्काई, एक धुंधले से नीले से आकाश से, फार फ्रॉम रिवर्स, जो नदियों से बिल्कुल दूर है, कैप्स, पहाड़ियों से बिल्कुल दूर हैं, एंड स्टार ऑफ वर्ड्स, और जो खूबसूरत शब्द है या सितारे हैं उन सबसे बिल्कुल दूर है। मतलब नदियाँ, पहाड़ और खूबसूरत जो शब्द है, जो खूबसूरत चीज़ें हैं, ये सब इन अभागे बच्चों के हिस्सों में नहीं आती। बाकी सब पढ़े लिखे समझदार सिविलाइज्ड लोगों के हिस्से में आती हैं और उन सिविलाइज्ड लोगों को इनकी चिंता भी नहीं है, क्योंकि इन लोगों ने जो दुनिया बनाई है, जो मैप बनाया है, जो नक्शा बनाया है, इस नक्शे में इन लोगों को कहीं भी जगह दी नहीं गई है। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा। समझ में आ रहा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। श्योरली शेक्सपियर्स है, शेक्सपियर इज वीक्ड, निश्चित ही शेक्सपियर इज वीक्ड। वीक्ड का मतलब होता है कमज़ोर, बेतुका, बेढंगा। तो यहाँ पे शेक्सपियर को जो ग्लोरीफाई किया गया है, जो उसके बारे में महानता बताई गई है, वो सब बेकार है। The map is bad example, और ये जो मैप, ये जो नक्शा है, ये एक बुरा एग्जाम्पल है। विद शिप्स, जिसके अंदर पानी की जहाज है, सन सूरज है, लव प्रेम है, टेम्पटिंग देम टू स्टील, जो उनको अट्रैक्ट करता है। टेम्प्ट का मतलब होता है अट्रैक्ट, जो उनको अट्रैक्ट करता है टू स्टील, चुरा लेने के लिए। इस नक्शे को इतना खूबसूरत बनाया गया है जिसको चुरा लेने का मन करता है, है ना, मतलब कोई भी इसको अपना बना लेना चाहता है। फॉर लाइफ्स, जीवन के लिए, दैट्स लिली, जो स्लीली का मतलब होता है जो ढका पड़ा है, जो एक प्रकार से अननोन है, अज्ञात है। स्लीली का यहाँ पे आपको मतलब एग्जैक्टली गुप्त रूप से, मतलब यदि हम जीवन की बात करते हैं तो इसमें कुछ चीज़ें छिपी हुई पड़ी हैं। Turn in their cramped holes, और जो चली जाती है, क्रैम्प्ड का मतलब होगा एक प्रकार से यहाँ पे, क्रैम्प्ड का मतलब होगा एक प्रकार से यहाँ पे नैरो, पतली सी, होल्स का मतलब जगह। तो यदि हम इनके जीवन की सीक्रेट, इनके राज की बात करते हैं या इनकी प्रॉब्लम की बात करते हैं, तो यो ये है कि इनका जीवन तंग गलियों में, तंग जगहों में चला जाता है, सरक जाता है, मतलब उनका लाइफ वहाँ पे खो जाती है। फ्रॉम फोग तो धुंधलेपन से, एंडलेस नाइट, अनंत अंधकार में। मतलब यदि हम इन बच्चों के जीवन की बात करते हैं तो इन बच्चों का जीवन धुंधलाहट से, शुरू होता है और अंधेरी रात में खो जाता है। मतलब कुल मिलाकर के इनके जीवन में रोशनी नाम की कोई चीज़ नहीं है। On their slag heap, slag heap, slag का मतलब होता है वेस्ट मटेरियल, कबाड़ हीप। यदि हम उनके उस हीप, उस टीले की बात करते हैं जो कबाड़ से बनाया गया है, these children wear skins, इन बच्चों की, ये जो बच्चे होते हैं ये पहनते हैं केवल स्किन्स, इनके ऊपर केवल एक ही कपड़ा है जो इनकी खुद की स्किन है, मतलब इनके शरीर पे कपड़ा तक नहीं है, इनकी स्किन, इनकी जो खाल है वही इनके लिए कपड़ा है। पीपड़ जिनसे झांकती है, थ्रू बाय बोन्स, इनके शरीर की हड्डियाँ, मतलब इनकी स्किन से, इनकी स्किन के अंदर से ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि इनकी हड्डियाँ बाहर को देख रही हो, झांक रही हो। एंड स्टिपिक एंड स्पेक्टिकल्स, वे चश्मे ऑफ स्टील जो स्टील से बने हुए हैं, विद मैंडेड ग्लास, जिनमें बहुत अच्छी क्वालिटी का ग्लास, शीशा लगाया हुआ है, like bottle bits on stones. यदि हम बहुत खूबसूरत चश्मों की बात करते हैं जो स्टील के बने हुए हैं और अच्छा शीशा लगा हुआ है, वे इनके लिए कुछ ऐसे हैं जैसे एक शीशी टूट करके, एक कांच की बोतल टूट करके पत्थर पर टुकड़ों टुकड़ों में बिखर गई हो, टूट गई हो। समझ रहे हो क्या है मतलब? इनके लिए सब ऐसा ही है बस मामला। ऑल ऑफ their time, इनका पूरा समय, एंड स्पेस और जगह, are foggy slum. Foggy slum का मतलब होता है धुंधली बस्तियाँ। इनका पूरा जीवन, पूरा समय और जो इनके रहने की जगह है सिर्फ धुंधली, मतलब अनक्लियर्ड या बोल सकते हैं गंदी बस्तियाँ हैं। सो ब्लोट दियर मैप्स, ये देखिए यहाँ से एक रिवेंज की बात आ रही है, एक बदले की बात आ रही है। ब्लोट, ब्लोट का मतलब होता है दाग लगा देना, छींटे डाल देना। तो ब्लोट दियर मैप्स, इन लोगों ने, जो पढ़े लिखे लोग हैं, सभ्य लोग हैं, जिन्होंने अपने एक शानदार नक्शा बनाया है, इनके नक्शे पर छींटे डाल दो, इनके नक्शे को खराब कर दो। मतलब इन्होंने अपना नक्शा, अपना मैप इतना खूबसूरत बनाया है कि अपने नक्शे में हमको कहीं भी ऐड नहीं किया है, इसलिए अब हम क्या करेंगे, इनके पूरे नक्शे में अपनी बस्तियों को जगह जगह पर इंडिकेट कर देंगे। तो ब्लोट दियर मैप्स, इनके नक्शे पर हम अपनी बस्तियों को इंडिकेट करेंगे, अपनी बस्तियों से रंग देंगे इनके नक्शे को। With slums at as big as doom, जैसे कि नरक हो, है ना, जैसे कि नरक हो, इनके नक्शे को इस प्रकार से अपनी बस्तियों से भर देंगे जैसे कि इनका नक्शा एक नरक का नक्शा हो। ठीक है ना, ये बड़े समझदार हो रहे हैं, हम इनकी समझदारी निकालेंगे।
और ये कब तक होता रहेगा? अनलेस, जब तक कि गवर्नर, इंस्पेक्टर, विजिटर, ये तो आप समझते हो गवर्नर, इंस्पेक्टर, विजिटर, विजिटर का मतलब होता है कोई भी आने जाने वाला व्यक्ति। This map, इस नक्शे में, बिकम्स दियर विंडो, और ये काम हम तब तक करते रहेंगे जब तक कि इनके नक्शे में हमारे लिए भी कोई खिड़की ना खुल जाए, मतलब हमारे लिए भी कुछ जगह ऑक्यूपाई ना हो जाए, हमारे लिए कोई जगह रिजर्व ना हो जाए, हमारे लिए भी इस दुनिया में आने का एक खिड़की, एक दरवाज़ा खुल ना जाए, तब तक हम इनको इसी प्रकार से इनके नक्शों को, इनकी जगह को, इनकी प्लानिंग को ध्वस्त करते रहेंगे। एंड these Windows, और ये खिड़कियाँ, that shut upon their lives, जो इस प्रकार से बंद हो गई है, शट अपॉन दियर लाइव्स, इस प्रकार से बंद हो गई है जैसे कि इनकी ज़िंदगियाँ बंद हो गई हो। कैटाकॉम्स, कफ, जो आपकी कब्रिस्तान में ले जाने के लिए जो कॉफिन होते हैं, डेड बॉडी के लिए बॉक्स होते हैं, जैसे उनके अंदर डेड बॉडी को रख करके उनका ढक्कन परमानेंटली बंद कर दिया जाता है, तो इन्होंने हमारी ज़िंदगी को ऐसे ही परमानेंटली डेड बॉडी समझ करके ख़त्म कर दिया है। ब्रेक और ब्रेक, तोड़ दो, अरे तोड़ दो, ओपन और खोल दो, till they break the town, जब तक कि ये टाउन, ये जो शहर है, ये पूरी तरह से टूट ना जाए। टूटने का मतलब होता है इन्होंने जो दीवारें बनाई हुई हैं हमारे खिलाफ कि हम इनके शहरों में आकर के घुस ना जाएं, कहीं हमारी प्रगति ना हो जाए, हम भी अपनी लाइफ में कुछ बेटर ना कर दें, तो तब तक संघर्ष करते रहो, तब तक इन दीवारों को, इन गेट्स को, खिड़कियों को तोड़ते रहो, जब तक कि हम भी इस डेवलपमेंट के, इस इम्प्रूवमेंट के, इस प्रोग्रेस के हिस्सेदार ना बन जाए। एंड सो, और दिखा दे, द चिल्ड्रन, बच्चों को, द ग्रीन फील्ड्स, वे खूबसूरत मैदान, एंड मेक दियर वर्ल्ड, और अपनी दुनिया बनाए, run azure on gold sands. Azure का मतलब होगा आपका नीला आसमान, तो हमको दौड़ना है नीले आसमान के नीचे, ऑन गोल्ड सैंड्स, सुनहरे रेत पर, एंड लेट दियर टंग्स, और उनकी जबान को, मतलब इन बच्चों की जबान को, रन नेक्ड, खुल कर के चलने दो, खुल कर के बोलने दो, खुल कर के मतलब इनकी जबान को, इनकी जीभ को चलने की परमिशन मिले। तो चलने की परमिशन का मतलब है कि पढ़ने में, लिखने में, बोलने में इनको फ्रीडम मिले। इनटू बुक्स, किताबों में, and the white and green leaves, और सफ़ेद और हरी पत्तियाँ, ओपन खुल जाए, history their history theirs whose language is sung. और यहाँ पर कहा गया है कि हिस्ट्री उन लोगों की होती है, हिस्ट्री दियर्स, हिस्ट्री उन लोगों की होती है हुज लैंग्वेज इज सन, जिनकी भाषा चमक गई हो। मतलब कि अब ये जो बच्चे हैं जिनको, जिनकी ज़बान को आज़ादी मिलेगी, जो किताबों में जा कर के अपनी ज़बान को चलाएंगे, ये अपनी हिस्ट्री बनाएंगे, क्योंकि अब इनकी ज़बान, इनकी जो जीभ जब खुलेगी तो एक नई लैंग्वेज, एक नई भाषा का जन्म होगा। और जिनकी भाषा चमकती है, जिनकी लैंग्वेज डेवलप होती है, वे इतिहास बनाते हैं। तो कुल मिलाकर के आप समझ गए होंगे बेसिकली कि इस पोएम के थ्रू पोएट क्या कहना चाहता है। वो ये कहना चाहता है कि ये दबे कुचले, अनलकी, अभाग्यशाली जितने भी बच्चे हैं, ये जितनी तंग जीवन में जी रहे हैं, जो मुसीबतें हैं, इन सब को पार करके इनको आगे एक ऐसी दुनिया में प्रवेश करना है जहाँ पर खूबसूरती है, अच्छाई है, प्यार है, डेवलपमेंट है, प्रोग्रेस है और एक जीवन जीने का एक बढ़िया स्टेटस है, एक स्टैंडर्ड है। उम्मीद करता हूँ कि आपको एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। यदि लगी है तो चैनल, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care, God bless you.